Hello student, welcome to Brar computer classes. आज हम सी प्लस प्लस प्रोग्रामिंग के अंदर, जैसे कि आप लोगों को पता है हमने सी प्लस प्लस प्रोग्रामिंग के कुछ बेसिक टॉपिक कर लिए हैं, तो हम इस हमारे अंदर ये कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि हम कोई भी सिंपल प्रोग्राम बना सकें। तो हम आज दो प्रोग्राम बनाएंगे। पहला प्रोग्राम हमारा calculate a square of a number. ये क्या होगा, कोई भी नंबर हम कीबोर्ड के थ्रू इनपुट करवाएंगे और उसका स्क्वायर कैलकुलेट करेंगे। इसके लिए हमें लाइन ऑफ कोड क्या लिखना है, इंक्लूड आईओस्ट्रीम, ये हमारा प्रीप्रोसेसर है। उसके बाद इंटीजर मैन, हमने मैन फंक्शन ले लिया जो इंटीजर टाइप की वैल्यू रिटर्न करेगा। उसके बाद हमने ये करली ब्रैकेट ले ली। उसके बाद इंटीजर एक वेरिएबल डिक्लेयर किया नंबर नाम का, और दूसरा वेरिएबल होगा स्क्वायर। ये वाला नंबर तो हमने इसलिए लिया है क्योंकि हमें वैल्यू नंबर इनपुट करवानी है और ये हमारा रिजल्ट के लिए लेना लिया है, ठीक है। उसके बाद हमने सेमी कॉलन लगा दिया। उसके बाद क्या किया, जब हम इसको रन करेंगे तो वहाँ हमें नंबर कैसे मांगे, तो ये सोचने के लिए इसके अंदर हमें कुछ लिखना पड़ेगा। तो हमने क्या करवा दिया, सी आउट एंटर ए नंबर, कोई भी नंबर हम एंटर करवाएंगे और इसको इन्वर्टेड कॉमा में लिखा है तो एज it is print होगा, और इसको सेमी कॉलन से बंद कर दिया। उसके बाद सीन, हमें वो नंबर कीबोर्ड के थ्रू इनपुट करवाना है तो इसके लिए हमें सीन डालना पड़ेगा और सीन करवा दिया नंबर और सेमी कॉलन लगा दिया। उसके बाद जो हमने सेकंड वेरिएबल लिया था square, square equal to num multiply num, मतलब जो भी नंबर हम देंगे उसको मल्टीप्लाई उसी नंबर से कर दे और स्क्वायर के अंदर उसकी वैल्यू स्टोर हो जाए, तो हमने सेमी कॉलन लगा दिया। उसके बाद क्या होगा, C out the square of number is, ये हमने इन्वर्टेड कॉमा में बंद कर दिया तो ये एज इट इज प्रिंट होगा और हमारा S Q R T S Q R square हमारा प्रिंट हो जाए और रिटर्न हमारी वैल्यू हो जाए जीरो क्योंकि इंटीजर टाइप की थी और हमारी जो करली ब्रैकेट थी ऑफ होगी। ये हमारा लाइन ऑफ कोड हो गया। अब हमारा आउटपुट कैसे आएगा, पहले तो ये आएगा, ये वाली लाइन आएगी पहले वाली एंटर नंबर, उसके बाद हम नंबर देंगे और उसके बाद स्क्वायर ऑफ ए नंबर निकल के आएगा। तो देखते हैं कैसे आएगा आउटपुट। एंटर ए नंबर, एग्जाम्पल के तौर पे हमने क्या कर दिया, फाइव को एंटर करवा दिया। उसके बाद square of a number, the square of the number is twenty five, तो फाइव का स्क्वायर क्या होगा ट्वेंटी फाइव। तो ये हमारा एक सिंपल प्रोग्राम है स्क्वायर ऑफ ए नंबर। और जो सेकंड प्रोग्राम है हमारा write a program to simple interest. Simple interest हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे इस प्रोग्राम के थ्रू हम देखेंगे। सबसे पहले क्या कर रहे हैं, हमने hash tag include I stream H लगा दिया, यहाँ एक करली ब्रैकेट आएगी I stream H, I stream का मतलब इनपुट आउटपुट स्ट्रीम है। उसके बाद क्या होगा, hash tag include conio console input output dot H है। उसके बाद वॉइड मैन लिख लिख करके हम मैन के आगे हमें इंटीजर भी लिख सकते हैं और वॉइड, जैसे हमने वॉइड वैल्यू लिखा है तो इसका मतलब क्या होगा, जो रिटर्न वैल्यू होगी हमारी वो क्या होगी, नल वैल्यू होगी। हमने क्या कर लिया, करली ब्रैकेट ऑन कर ली। अब हमें सोचना Simple Interest कैलकुलेट करने के लिए क्या चाहिए। आप लोगों को पता होगा अमाउंट चाहिए, रेट चाहिए, टाइम चाहिए और जिसके अंदर उस वैल्यू को स्टोर करेंगे। जैसे हमारा क्या रहता है, amount into multiply rate multiply time upon hundred होता है Simple Interest, तो हम उसको निकालेंगे। एक हमने एक छोटा फंक्शन लिया है, इस फंक्शन विदाउट भी हमारा काम चल सकता था, लेकिन आप अगर चाहो तो आप इसको ले सकते हो। ये सी एल एस आर है, इसका मतलब है क्लियर स्क्रीन, क्योंकि जैसे हमारा आउटपुट आता है स्क्रीन पर, अगर हमें एक से ज़्यादा Simple Interest निकालने हो तो स्क्रीन भर जाएगी, तो स्क्रीन को खाली करने के लिए, उसको फ्री करने के लिए क्लियर स्क्रीन नाम का एक फंक्शन लिया हुआ है। तो आप क्या लेंगे, अब हमें क्या करना सबसे पहले प्रिंसिपल अमाउंट को एंटर करवाना, तो सी आउट प्रिंसिपल अमाउंट, ये इन्वर्टेड कॉमा में लिया है तो I hope आप लोगों को पता होगा ये एज it is print होगा। उसके बाद सीन अमाउंट को हमने, प्रिंसिपल अमाउंट को हमने क्या करवा दिया, सीन करवा दिया। उसके बाद हमें रेट डालना है, C out enter the rate of interest, तो ये रेट ऑफ इंटरेस्ट डालना है, ये भी इन्वर्टेड कॉमा में है, आप लोगों को पता है ये भी एज it is print होगा। उसके बाद इसको सीन करवा दिया। उसके बाद C out enter the period of time, हमें टाइम भी चाहिए तो ये भी इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है, ये भी हमारा फाइनल में एज it is print होगा। उसके बाद हमने क्या कर दिया, इसको सीन करवा दिया और सेमी कॉलन लगा दिया। उसके बाद आप देखोगे एस आई, एस आई का मतलब है simple interest equal to amount multiply rate multiply time upon hundred और सेमी कॉलन से इसके बंद कर दिया। आप लोगों को पता है Simple Interest का फार्मूला है। उसके बाद क्या करेंगे हम, सी आउट इस Simple Interest, इसको इन्वर्टेड कॉमा में लिखे आप लोग देखेंगे, और C S I, S I का मतलब Simple Interest हमारा प्रिंट होगा जाए होके आ जाए और सेमी कॉलन से मतलब गेट सी एच एक फंक्शन ले लिया जिससे हमारा रिजल्ट आ जाएगा और करली ब्रैकेट्स हमने होप कर दी। अब हम रिजल्ट देखेंगे कैसे रिजल्ट आएगा। Output enter the principal amount, enter the principal amount ये कौन सा है, ये वाला एंटर प्रिंसिपल अमाउंट मांगा है सबसे पहले। फिर हम यहाँ क्या करेंगे, प्रिंसिपल अमाउंट डाल लेंगे, ये वाला हमने प्रिंसिपल अमाउंट हंड्रेड डाल दिया। उसके बाद था enter the rate of interest, ये, ये वाला enter the rate of interest, rate of interest लिखा आ गया तो हम यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट डालेंगे, हमने यहाँ डाल दिया रेट ऑफ इंटरेस्ट टू। फिर आएगा enter the period of time, हमसे टाइम पीरियड मांगेगा, हमने यहाँ एंटर द टाइम पीरियड क्या डाला, फोर डाला, तो simple interest S I equal to आ गया एटीन। तो ये हमारा एक सिंपल प्रोग्राम था, calculate a simple interest. I hope आप लोगों को समझ में आया। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है आप मेरे को पर्सनल बता सकते हैं। आप लोगों को करना क्या है इसके लिए, आपको कम से कम दो बार इन प्रोग्रामों को अपनी नोटबुक में देख, एक बार देख के एक बार विदाउट सीन के आपने इसको राइट करके देखना है, जिससे आपको समझ में आ जाएगी कि हमने क्या वेरिएबल लेना और क्या आउटपुट आएगा। तो thank you very much for watching video.